मा के साथ प्रधान मंत्री मोदी का रिष्टा बहुत खास था जब वो बड़े हो रहे थे तो हीराबा घर चलाने के लिए दूसरों के घर बरतन मांजा करती थी आज भी प्रधान मंत्री उन लम्हों को याद करके भावुक हो जाते हैं हम आपको बताएं कि प्रधान मंत्री मोदी की मा हीराबा जब पहली बार प्रधान मंत्री आवाज पहुँची थी तो मोदी ने खुद वीलचेर पर बिठा कर उन्हें पूरा प्रधान मंत्री मोदी के साथ नहीं रही लेकिन चाहे जन्दिन हो या फिर किसी खुशी का कोई मौका, मुदी अक्सर हीराबा से मिलने जाया करते थे प्रधान मंत्री मुदी ने कभी मा हीराबा को अपनी शक्ती बताया, तो कभी उनकी आखें गरीबी में संखर्ष को याद कर छलकाई माता जी है, 97 से भी ज्यादा उमर है, आज भी अपने सारे काम खुद करती है, सब कुछ काम खुद करती है, पड़ी लिखी नहीं है, लेकिन टीवी के कारण उसका उनको समाचारों का पता रहता है, दुनिया क्या चल रही है, और नहीं कुछ पता नहीं था, अब जब हम छोटे थे, तो हमारा गुजाना करने के लिए, बे अडोस पडोस के घरों में, बर्तम साप करना, पानी भरना, मज़्धूरी करना, वीलचेयर पर बैठी मां और बागवानी दिखाते प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी, ये तस्वीर तब की है, जब मूदी प्रधान मंत्री बनने के बाद, अपने आवास पर उन्हें लेकर आये थे, सफेज साड़ी में हवाई चपल पहने, पीम मूदी की मां वीलचेयर पर बड़े गौर से बेटे की बाते सुन रही थी, ये पहला मौका था, जब हीरा बा अपने पीम बेटे से मिलने दिल्ली के साथ रेस कोर्स पर आई थी, जब कोई मां अपने बेटे के घर आती है, तो बेटे का जोश सुभाविक है, और जब बेटा देश का पीम बन जाए, तो उत्साह को शब्दों में बया करना मुश्किल हो जाता है,